अगर आप YouTube पर How to Create Free Website लिक्कर सर्च करते हो तो आपके साथ में धेल सारी वीडियोस आ जाती है तो जब आप उन वीडियोस को प्ले करते हो तो उनमें आपको बताया जाता है कि कैसे हम Free Website बना सकते हैं लेकिन उनमें आपको ये बताया जाता है कि आपको .tk.ga.ml इस तरह के Domine के साथ आपको एक Free Website बनाने को बताते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको YouTube की और वीडियोस की तरह बताने वाला नहीं हूँ YouTube की और वीडियो में आपको बताया जाता है Freenorm.com से आपको .tk.ga.ml के डॉमिन को लेनेगा और किसी भी फ्री प्रोवाइडिंग, होस्टिंग, प्रोवाइडर्स की तरफ से एक hosting को लेकर आपको .tk वाले website, .ml वाले website बनाना आपको बताया जाता है लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा .com, .net, .org, .in इस तरह के domains के साथ आप कैसे free hosting, free professional domain के साथ अपना एक free का website आप बना सकते हो तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और कैसे .com वाले domain के साथ हम एक website बनाते हैं वो देख लेते हैं तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आ गए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेलफूल लगती है तो आप इस वीडियो को like जरूर करती है तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो पहले आपको अपने browser में आ जाना है और browser में आने के बाद URL में आपको tag करना है मैरा.io आप यहाँ पर देख सकते हो मैरा.com आपको टैब करके एंटर कर दिता है तो मैरा.io एक ऐसा वेबसाइड है जो कि आपको फ्री में वेबसाइड प्रोवाइड करता है जी हाँ फ्री डॉमिन के साथ, फ्री होस्टिंग के साथ, फ्री इमेल के साथ यह आपको एक प्रोफेशनल वेबसाइड फ्री में प्रोवाइड करते हैं और यह जो डॉमिन आपको प्रोवाइड करते हैं वो डॉमिन होती है .com.in.net.org ऐसे हैवाले डॉमिन के साथ आपको यह एक वेबसाइड फ्री में प्रोवाइड करते हैं लेकिन ये जो website ये provide करते हैं, ये कुछ समय के लिए free होती है, उसके बाद आपको थोला सा amount इने पे करना होगा, तो ये कितने समय के लिए आपको free में website provide करते हैं, ये आपको आगे वीडियो में पता चलेगा, आप यहांपर देख सकती हो create a free website for free, तो आपको simply यहांपर अपन stay smart yt, stay smart yt मैंने यहांपर type किया है, तो अगर आपको यह domain available होगा, तो यहांपर search होकर आजाता है, आपका domain available है या नहीं, तो आप यहांपर देख सकते हो stay smart yt.com यह available है, तो मुझे simply यहांपर से selection continue पर click कर देना है, और जैसा ही मैं selection continue पर click करता हूँ, आपके सामें कुछ इस तरह का यहांपर interference आ जाता है, तो आपको simply यहांपर से proceed पर click करके आपको proceed कर देना है, तो आप जैसा ही proceed पर click करते हो, तो आप आ गए हो register page पर, तो यहांपर देखिए register to create you a free website, तो यहांपर से आपको register कर लेना होगा, for example मैं यहांपर से register कर लेता हूँ, और सारी details fill कर आपको यहांपर click कर देना है, और click करने के बाद आप देखिए यहांपर आपके सामने एक tutorial आ गया है, हमें इसे नहीं देखना है, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, बस आप समझ जाओगे, तो इसे यहांपर से हम cut कर देते हैं, और यहांपर देखिए branding information, तो यहांपर कर देता हूँ, और यहांपर देखिए आप upload logo, optional है, यहांपर से आप upload logo पर click करके, आप कोई भी logo अगर अपने website का लगाना चाहते हो, तो आप लगा सकते हो, for example, मैं यहां से कुछ भी select कर देता हूँ, और उसके बाद आपको यहांपर click कर देना है, और वहांपर click करने के बाद आप यहांपर देख सकते हो, industry type, यानि कि किस तरह का website आप बनाना चाहते हो, तो यहांपर देखिए बहुत सारी categories है, तो आप यहांपर से कुछ भी select कर देता हूँ, उसके बाद आपको यहांपर next step प click कर देना है, तो next step प click करने के बाद आप यहांपर business track प्ली दीजिए, तो मैं यहांपर से कुछ भी select कर देता हूँ, और उसके बाद यहांपर आपको अपने contact details दे देनी है, आपको अपना email एंटर कर देना है, और यहांपर से आपको अपना mobile number भी एंटर कर देना है, details देनी के बाद आपको यहांपर next step पर click कर देना है, तो आप जैसे ही next step पर click करते हैं, तो आप यहांपर देख सकते हो pages, select pages you want to include in your website, तो यहांपर से यह बोल रहा है कि जो भी pages आपको चाहिए, वो यहांपर से आप select कर सकते हो, तो हमें यहांपर से अपने website के pages को select करना है हमें content pages चाहिए, वो हमें यहांपर से select करना है, तो आप यहांपर देख सकते हो, हमें चाहिए about service हमें चाहिए, हमें चाहिए contact, हमें यह पर से इस तरह से rearrange कर सकते हो, हमें चाहिए portfolio तो हम यहांपर रख सकते हैं, तो आप अपने हिसाप से जो भी pages आपको चाहिए, वो इस यहाँ पर से कोई भी एक theme को simply select कर सकते हो या अगर आपके पास कोई website है या किसी website की तरह आप थीम अपने website पर लगाना चाहते हो तो simply यहाँ पर उस website का URL आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए और उस website से related theme मतलब उस website पर जो theme होगी यहाँ पर आपके website पर वो लग जाएगी त तो फिल्हाल के लिए मैं यहाँ पर से इस वाले theme को select कर लेता हूँ और select करने के बाद next step पर आप click कर दीजिए तो जैसा ही आप next step पर click करते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का website जो हो मेरा बनने वाला है तो मैंने जो theme select की है वो कुछ इस तरह की है तो य यहाँ पर edit note करना है और जैसे ही आप edit note करते हो तो आप आजोगे अपने website के edit section में तो यहाँ पर फिर से एक tutorial आगया है तो हमें नहीं देखना बस cut कर दें और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर कुछ options नज़र आ रहे हैं तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर क्लिक कर लें और यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर से अपने contact details वगरा कुछ भी change कर सकते हो और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लें और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो उसके बाद आप यहाँ पर कुछ इस तरह से सारे text वो भी आप यहां पर लगा सकते हो या भी यहां पर से लेबलरी में भी आपको कई सारे images देए वो मिर जादे हैं और उसके बाद देखिए यहां पर Facebook का जो icon नजार आ रहा है आपको इस पर लिक करना है और यहां पर आप देख सकते हो social media के सारे links तो आप जो भी चाहें यहां पर से आप लगा सकते हो for example मैं यहां पर लगाऊंगा आपने YouTube का link तो आपको YouTube को enable करना है और उसके बाद अपने channel वगला का URL आपको यहां पर देदेना है और उसके बाद आप यहां पर click करके अपने website का preview भी आप देख सकते हो तो यहां पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका website लग रहा है तो आप यहां पर से सारे वो changes कर सकते हो तो आप यहां पर देखिए कहां पर कहां पर कहां पर just a minute हाँ यहां पर आप देख सकते हो एक YouTube का icon नेजरा रहा है अभी मैंने YouTube का channel link किया था आप यहां पर नीचे आपका सारा address आपका email आपका mobile number यहां पर वो सारा show कर रहा है तो यहां पर से अच्छे सा edit करके आप एक अच्छा website बना सकते हो और सारी reading कर देने के बाद यहां पर आप देख सकते हो publish तो आपको simply publish पर click कर देना है तो जैसे ही आप publish पर click कर देती हो तो आप यहां पर देख सकते हो आपका website अभी publish नहीं हुआ है तो आपको यहां पर इसके attempts and conditions को accept करके go publish आपको यहां पर से कर देना है तो आप जैसे ही पपिश पच्छी करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामें दू प्लाइंस आ गे हैं एक है बेसिक प्लाइन और एक है प्राइंड प्लाइन तो आप यहाँ पर देख सकते हो बेसिक प्लाइन 4 month free trial यानि कि guys आप जो website बना रहे हैं वो जो आपका डॉमिन हों से ये वो यहाँ बस 4 months के लिए आपको free में मिलेगा उसके बाद आपको थोड़ा amount दे करना होगा यहाँ बाद आप देख सकते हो 4 months हो जाने के बाद 400 रुपीज पर मन तो हमें ये वाले plan को विदिन 24 hours यानि कि 24 घंदे के अंदर आपका डू website ये वो online प्विश हो जाएगा